हेलो medicos, आज मैं highly underrated but highly paying और बहुत ही lucrative career option और मेडिकल पीजी ब्रांच के विषय में आपको बता रहा हूँ। ये बहुत अंडररेटेड ब्रांच है, उसमें कुछ प्रॉब्लम्स भी हैं, उस प्रॉब्लम्स को भी मैं बताऊंगा कि क्यों ये कम लोग उठाते हैं इस ब्रांच को। लेकिन आपको एक हिंसबर्ग करके मेरे सब्सक्राइबर स्टूडेंट हैं, उसने मुझे 12 क्वेश्चंस की लिस्ट दी और ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से फ्रेम किए गए। तो मेरा काम हिंसबर्ग तुमने आसान कर दिया कि एक ब्रांच पर मैं एक ऑर्गेनाइज वे से, जहां मैं स्पॉन्टेनियसली बोलकर वीडियोस बनाता हूं, वहां मैं एक ऑर्गेनाइज वे से सभी चीज़ों को एड्रेस कर सकूं स्टूडेंट्स के लिए। तो मैं पहले वो एन्यूमरेट कर देता हूं सभी स्टूडेंट्स के लिए और बता देता हूं कौन सी ब्रांच की बात कर रहा हूं जो हाईली अंडररेटेड है और हिंसबर्ग ने पूछा है ये 12 क्वेश्चन एनेस्थीसिया के बारे में। तो पहले मैं 12 क्वेश्चन हिंसबर्ग के आपको एन्यूमरेट कर दूं कि क्या बहुत ही शानदार क्वेश्चंस हैं और ये इनफैक्ट हर ब्रांच में मैं लेने वाला हूं हिंसबर्ग आपके, मतलब लगभग हर ही ब्रांच रिव्यू में इन क्वेश्चंस को एड्रेस किया करूंगा। मैं उसके पहले एक स्टोरी आपको बता दूं कि दिल्ली में जब हम लोग 2002 से 3 के आसपास की बात है, जब हमारे बैचमेट्स वगैरह जाया करते थे रेजिडेंसी के लिए, है ना, रेजिडेंसी एसआरशिप के इंटरव्यूज होते थे, जैसे अलग अलग कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स में होते थे या सीवी दी जाती थी कि एसआरशिप के लिए, या फिर एम्स में भी एम्स में पहले रिटन टेस्ट नहीं होता था, इंटरव्यू होता था, मैम मौलाना आज़ाद में भी इंटरव्यूज होते थे। तो आपको पता है कि पीडियाट्रिक्स वाले, मेडिसिन वाले, गायनेकोलॉजिस्ट, इन सब से वहाँ जो बैठा हुआ पैनल क्या पूछा करता था? वो पूछता था कि क्या तुम्हारा कोई एनेस्थेटिस्ट फ्रेंड है, उसकी हमें बहुत ज़रूरत है। मतलब 2-2 4-4 सीट के लिए 80-80 लोग अप्लाई कर रहे हैं और इंटरव्यू वाला बोल रहा है कि क्या कोई एनेस्थेटिस्ट फ्रेंड है तुम्हारा, उसको भेजना, उसकी ज़रूरत है। हम लोगों को इतनी जलन होती थी भाई, क्योंकि एनेस्थीसिया किसी ने भी ली नहीं थी और सबको मतलब एसआरशिप में तुरंत तुरंत जॉब मिलते थे एनेस्थेटिस्ट को बुला बुला के डिफरेंट कॉर्पोरेट्स में एसआरशिप के, और ज़्यादा पेमेंट पर उनको मिल जाते थे। ठीक है, तो ये थी डिमांड उस समय 2002 में, और आज भी वही डिमांड बनी हुई है। मैं बताता हूँ कैसे। तो पहले तो हिंसबर्ग का फर्स्ट क्वेश्चन है future of anaesthesia in next 10 years. तो उसका जवाब मैंने दे दिया आपको कि ये एक ऐसी ब्रांच है जिसमें saturation का कोई दूर दूर तक इम्पैक्ट नहीं होने वाला है। क्यों नहीं होने वाला है? क्योंकि ये एक इस ब्रांच का एक एडवांटेज भी है और एक बहुत disadvantage भी है, और वही फैक्टर अभी जो लोग एनेस्थीसिया करके निकलेंगे वो एडवांटेज में बदल जाएगा। वो ये एडवांटेज है कि एनेस्थीसिया यंग लोगों की ब्रांच है, मतलब इसमें काफ़ी ज़्यादा रैपिड इनोवेशंस भी हो रहे हैं टेक्निक्स में, मेडिसिन्स में, और एनर्जी भी चाहिए। तो एक नया एनेस्थेटिस्ट, कोई भी सर्जन जो होता है ना, नए एनेस्थेटिस्ट को प्रेफर करता है, जैसे कि बॉलीवुड में आजकल नए सिंगर्स को कई म्यूजिशियंस प्रेफर करते हैं, वैसे ही बात है कि मतलब सर्जन्स जो होते हैं और हॉस्पिटल्स होते हैं, नए एनेस्थेटिस्ट को जिसके पास न्यू स्किल्स हो, एनर्जी हो, वो प्रेफर कर रहे होते हैं। ठीक है, तो इस वजह से आप, ये एक ऐसी फील्ड है जहां पर डायरेक्ट पेशेंट से इंटरेक्शन नहीं है आपका, तो पेशेंट में तो कोई ब्रांड नहीं है। तो बाकी ब्रांचेस में जैसे पीडियाट्रिक्स में मेरा यदि नाम हो जाता है पीडियाट्रिक्स में, या मेडिसिन वाले का एक फिजिशियन का नाम हो जाता है पब्लिक में, तो सारे मरीज उसी उसी के पास जा रहे होते हैं, नए के पास नहीं जा रहे होते हैं। लेकिन एनेस्थेटिस्ट का नाम किस में होता है? वो होता है सर्जन्स में और हॉस्पिटल्स में, विभिन्न तरह के सर्जन्स में, gynaecologist, orthopaedician, general surgeon, laparoscopic surgeon, gastro surgeon, neuro surgeon, whatever, cardio surgeon, सबके नाम ले लें। तो आपको आप इनसे मिलेंगे, आपकी सीवी आप बताएंगे कि मैंने ये सीखा हुआ है सर, और फिर वो आपको पसंद करेंगे तो वो आपको कॉल देना शुरू करेंगे, इरिस्पेक्टिव ऑफ that कि कोई ओल्ड एनेस्थेटिस्ट अवेलेबल है सिटी में। ठीक है, तो ये एडवांटेज है कि डॉक्टर दूसरे की स्किल को जल्दी पहचान सकते हैं, क्योंकि वो खुद एक्सपर्ट होते हैं कि आपको कितना काम आता है। तो फ्यूचर ऑफ एनेस्थीसिया जहां तक जॉब की बात है, काफी काफी सिक्योर है। litigation इश्यूज, ये one of the high risk branch है। मैं इस विषय पर जल्दी बनाऊंगा वीडियो कि कौन सी दो सबसे हाई रिस्क ब्रांच है, उसमें एनेस्थीसिया नहीं है। शायद अगला वीडियो मेरा इस पर हो, क्योंकि आप लोगों ने वोट भी इसको मेरी कम्युनिटी टैब पर किया है इस विषय को ज़्यादा। तो कौन सी दो हाई रिस्क ब्रांच है, बट मैं कहूँ कि one of the high risk branch है जिसमें ऑन the table death नहीं होनी चाहिए कभी भी, वो पूरी जिम्मेदारी एनेस्थेटिस्ट की हो जाती है। लेकिन ज़्यादातर जब भी सर्जिकल डेथ्स होती हैं तो वो पूरी टीम उसमें जिम्मेदार बनती है, और जब भी इस तरह के केसेस होते हैं सर्जन्स को ज़्यादा जो फैमिली होती है वो जानती है सर्जन को, उसी से ओपीडी में मिल रहे होते हैं, वही सब प्रोग्नोसिस काउंसिल करता है, तो सर्जन्स पर ही ज़्यादा ब्लेम डाले जाते हैं। तो litigation रिस्क जो है वो है, लेकिन पहले जो सर्जन है उस पर पहले आएगी, आप पर बाद में जिम्मेदारी आएगी, अनटिल वो ऑन टेबल डेथ ना हो गई हो। ठीक है, फिर आता है थर्ड क्वेश्चन हिंसबर्ग ने पूछा है, अरे पहले मैं एन्यूमरेट तो कर दूं, हाँ बहुत अच्छे क्वेश्चन थे। तो पहला क्वेश्चन आपका ये था future of anaesthesia in next 10 years, फिर दूसरा था litigation इश्यूज, थर्ड है personal and professional growth, fourth question है work life balance, fifth है reality about corporate and freelancing, corporate world and freelancing. तो ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, इस पर मैं आऊंगा और बाकी ब्रांचेस में भी मुझे इसको लेना चाहिए। सिक्स्थ है income wise how is the branch.
सेवेंथ क्वेश्चन है job market demand and any saturation in this field, तो उसका आंसर तो मैंने अभी अभी बता भी दिया है ना। फिर एट्थ क्वेश्चन है, हाँ मतलब सेवेंथ क्वेश्चन को इन्होंने एलैबोरेट करके लिखा है क्योंकि बहुत सारे एनेस्थेटिस्ट बन रहे हैं हर साल, तो कितना saturation पर का इंपैक्ट होगा। एट्थ क्वेश्चन है persons with anxious personalities and जिसे अस्थमा हो या ट्रेमर्स हो, अस्थमा की वजह से ट्रेमर्स हो या शॉर्ट टेम्पर्ड हो, उसके लिए ब्रांच कैसी है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। नाइन्थ क्वेश्चन है फर्स्ट जनरेशन डॉक्टर है मिडिल क्लास का, उसे डीएनबी मिल सकती है मेडिसिन या डीएनबी मिल सकती है ऑर्थोपेडिक्स, उसके ऊपर क्या MD anesthesia को प्रेफर करे वो। टेंथ क्वेश्चन है can anaesthetist open up a clinic somewhere in the town, particularly in the presence of various quacks and other MBBS doctors. 11th, mistakes not to do, जो कि आपको लगती है कि अपने करियर में, अपनी लाइफ में कोई ऐसी मिस्टेक जो कि आप हम लोगों को बताना चाहें, वो इन्होंने 11th पूछा है इंसबर्ग ने। इंसबर्ग अपना असली नाम बता देना, ठीक है। ट्वेल्थ पूछा है पेपर पब्लिकेशन का इंपॉर्टेंस खासकर कॉर्पोरेट वर्ल्ड में है क्या, या करियर में कोई है क्या, ठीक है। तो मैंने दो क्वेश्चन आपको बता दिए थे, उसके उत्तर future of anaesthesia in next 10 year secure है जहां तक जॉब वाइज है, litigation इश्यूज यस हैं लेकिन होल टीम के लिए हैं और सर्जन्स की तुलना में कम है। Third, personal and professional growth. Professional growth का अर्थ यदि पद से है तो यदि किसी पोस्ट पर हैं आप, for example assistant professor appoint होते हैं तो आप डीन डीएमई तक प्रोफेसर, मतलब पहले एसोसिएट प्रोफेसर होंगे, फिर प्रोफेसर होंगे, फिर डीन होंगे, फिर डीएमई होंगे, ये सारा रूट आपके लिए खुला हुआ है। Then यदि आप प्राइवेट प्रैक्टिस में हैं तो प्राइवेट प्रैक्टिस में आपके सर्जन से टाई अप्स होते जाएंगे, जो कुछ सर्जन आपको बहुत पसंद करने लगेंगे, जिनके साथ आपकी टीम हो जाएगी, दोस्ती हो जाएगी, वो आपको हर एक सर्जरी के कॉल में बुलाने लगेंगे। ऐसे आपके 4-5 दोस्त टाइप के सर्जन बन जाएंगे जिनसे आपको हर रोज 4-5 सर्जरीज मिलती रहेंगी, इससे ज़्यादा आप अटेंड नहीं कर पाएंगे। यदि अच्छा, कुछ क्वेश्चंस जो तुमने नहीं लिए एनेस्थीसिया के लिए वो मैं ऐड करके आपको बता देता हूँ वो भी कि क्या होने चाहिए थे क्वेश्चंस और, ठीक है। तो इस तरह से प्रोफेशनली आप अर्निंग वाइज ग्रो करते हो, लेकिन इसमें जो disadvantage है इस ब्रांच में कि स्टार्ट बहुत अर्ली मिलता है अच्छी अर्निंग का, अच्छी salary का, किसी भी एक दूसरी फील्ड, दूसरी क्लिनिकल ब्रांच से, इवन सर्जन से ज़्यादा कमाते हैं एनेस्थेटिस्ट अपने इनिशियल करियर में। लेकिन जब वो मिड करियर में आएंगे तो फिर अर्निंग स्टैग्नेंट हो जाएगी, जबकि सर्जन की या दूसरे क्लिनिकल ब्रांचेस की बढ़ती रह सकती है और कई बार एक्सपोनेंशियल ग्रोथ लगभग 10 परसेंटाइल 5 परसेंटाइल लोगों में एक्सपोनेंशियल ग्रोथ अर्निंग का मिलेगा, क्योंकि उनका नाम हो चुका होगा शहर में बहुत ज़्यादा। तो इस तरह से देखें तो इनिशियल स्टार्ट आपको अच्छा मिलेगा, लेकिन उसके बाद स्टैग्नेंसी आ जाएगी। जो और ऐड होने थे क्वेश्चन मैं अपनी ओर से कर देता हूं कि क्या इसमें फर्दर सुपर स्पेशलिटीज वगैरह का स्कोप है या कुछ ब्रांच आउट करने का, जैसे कन्वेंशनल एनेस्थीसिया हुआ, एनेस्थेटिस्ट क्या करते हैं आप जानते हैं कि हर एक सर्जरी में बैकबोन है वो सुन्न करना, बेहोश करना, इसका काम करते हैं। कोई प्रोसीजर जैसे बच्चे की एमआरआई हो रही है तो बच्चे कोऑपरेट नहीं कर रहे तो एमआरआई में सेडेट करना, तो शॉर्ट एनेस्थीसिया भी देंगे, जनरल एनेस्थीसिया भी देंगे, स्पाइनल एनेस्थीसिया भी देंगे। तो इसके अतिरिक्त जो सुपर स्पेशलिटीज आ गई हैं इस एनेस्थीसिया की फील्ड में, वो है पेन मैनेजमेंट और इमरजेंसी मेडिसिन खासकर। तो ये दोनों चीज़ें आप कर सकते हैं। पेन मैनेजमेंट एक बहुत ही लुक्रेटिव और बहुत ही फैसिनेटिंग फील्ड है, क्योंकि पेन ऐसा कोई इंसान नहीं है जिसको कभी ना कभी ना होता हो, और कुछ पेन ऐसे होते हैं जो किसी भी चीज़ से नहीं जा रहे होते, कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जहां पर सिर्फ पैलिएटिव केयर देने की ज़रूरत होती है, कुछ कैंसर्स ऐसे होते हैं जहां पर कैंसर तो ट्रीट नहीं किया जा सकता लेकिन उसकी लाइफ को बेटर बनाया जा सकता है, तो वहाँ एनेस्थेटिस्ट काम हो सकता है। बहुत सारे ऐसे क्रॉनिक पेन है, आर्थराइटिस है, बैक एक है, प्रोस्टेटाइटिस है, जहाँ पर पेन जाता नहीं इंसान का, तो वहाँ एनेस्थेटिस्ट अपना पेन रिलीफ करके उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इंप्रूव कर सकते हैं। तो पेन क्लिनिक में आप एक अन्य क्लिनिकल ब्रांच जहां पर ओपीडी रन की जाती है उस तरह से प्रैक्टिस कर सकते हैं with lots of procedure and अच्छा खासा अर्न कर सकते हैं। लेकिन पेन क्लिनिक का स्कोप ज़्यादातर थोड़ी बड़ी सिटीज़ में है, छोटी सिटीज़ में कम रहेगा, और मेट्रो सिटीज़ या middle size cities like Bhopal, Indore, Jabalpur मेरे मध्य प्रदेश में, वहाँ पर पेन क्लिनिक, यहाँ पर कुछ पेन एनेस्थेटिस्ट अच्छा पेन क्लिनिक चला रहे हैं साथ ही साथ में, लेकिन वो एनेस्थीसिया भी, कन्वेंशनल एनेस्थीसिया भी प्रैक्टिस कर रहे हैं। साथ ही साथ में इमरजेंसी मेडिसिन, मेरा जो मैंने आपको बताया था, मैं एक डॉक्टर का, मेरे तो जूनियर हैं, स्टूडेंट तक रहे हैं और अभी हॉस्पिटल ओनर एंड प्रोफेसर हैं डॉक्टर मयंक चंसोरिया, उनका इंटरव्यू रिकॉर्ड करूंगा, हमारा टाइम मैच नहीं कर पाया। तो उसमें देखो ऐसा होता है कि इमरजेंसी मेडिसिन में यदि आप ट्रेंड हो जाते हो एनेस्थीसिया में, तो एक्चुअली एनेस्थेटिस्ट जितना अच्छी इमरजेंसी मेडिसिन कर सकता है ना, शायद ही कोई दूसरी स्पेशलिटी वाला कर सकता हो। हालांकि इमरजेंसी मेडिसिन में हम पीडियाट्रिक्स वाले भी एंटर कर सकते हैं और मेडिसिन जनरल फिजिशियन लोग भी एंटर कर सकते हैं, उसमें दोनों के लिए रूट खाली है। लेकिन एनेस्थेसिस जो है, क्योंकि वो एनेस्थीसिया प्रोसीजर्स को ज़्यादा अच्छा जानता है, तो मुझे लगता है क्रिटिकल केयर स्पेशलिस्ट वो ज़्यादा अच्छा हो सकता है। वो इंट्यूबेशन में बहुत अच्छे होते हैं एनेस्थेटिस्ट, क्योंकि उनका ये रूटीन काम होता है, सेंट्रल लाइन इंसर्शन करना। तो इमरजेंसी मेडिसिन यदि आपको आती है तो कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स के बड़े कॉर्पोरेट जैसे अपोलो, एस्कॉर्ट, इस टाइप के हॉस्पिटल्स में, शल्बी में आप पूरा आईसीयू के इंचार्ज हो सकते हैं। साथ ही साथ में आप यदि इमरजेंसी मेडिसिन आती है तो आपको अपने मन में आइडिया आ सकता है कि अपना खुद का हॉस्पिटल क्यों ना ओन करें, तो आपको हॉस्पिटल ओनरशिप में भी एक एडवांटेज मिलता है, ठीक है। लेकिन एमडी मेडिसिन को एक डिफरेंट एडवांटेज होता है क्योंकि वो पेशेंट फीड कर सकता है हॉस्पिटल में यदि वो खुद का हॉस्पिटल खोलना चाहता है तो, क्योंकि उसके पास अपनी एक ओपीडी होती है, जबकि इमरजेंसी मेडिसिन वाले के पास अपनी एक ओपीडी नहीं होती है, वो दूसरों पर डिपेंडेंट होगा वहाँ पर पेशेंट फीड करने में। लेकिन पेशेंट यदि आ जाता है आईसीयू में तो वो उसकी बहुत बेहतर केयर करके उसको बचाकर, बहुत गंभीर मरीज को भी बचाकर घर भेज सकता है। तो इस तरह से ये काफ़ी चैलेंजिंग और फैसिनेटिंग भी है कि आप किसी की लाइफ सेविंग कर सकते हैं। तो एनेस्थीसिया का मैंने पर्सनल प्रोफेशनल ग्रोथ का आपका थर्ड आंसर किया। वर्क लाइफ बैलेंस, एनेस्थीसिया में ये दो ब्रांचेस, यदि इमरजेंसी मेडिसिन को लें और कन्वेंशनल एनेस्थीसिया जहां पर आप सर्जन्स के साथ बेहोशी का देते हैं इंजेक्शंस वगैरह और स्पाइनल एनेस्थीसिया देते हैं, वहां पर हम देखें तो वर्क लाइफ बैलेंस एक तो खुद पर भी डिपेंड करता है, बट डेफिनेटली आपको नाइट कॉल्स तो करने पड़ेंगे और नाइट को अलर्ट रहना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी सर्जन ऐसा नहीं होगा कि जो आपको सिर्फ रूटीन आवर्स में काम दे और इमरजेंसी our में किसी और व्यक्ति को या किसी और जूनियर को काम दे, तो आपको भी अलर्ट रहना होगा। वर्क लाइफ बैलेंस में आपको नाइट आउल की आदत हो जाएगी। एनेस्थेटिस्ट जो रेजिडेंसी के समय काफ़ी जागते हैं, रात रात भर काम रहता है उनको, डिफरेंट सर्जरीज होती हैं जब काम सीख रहे होते हैं, जब MD anesthesia के समय, तो उन लोगों को आदत हो जाती है इसकी। और मैंने एक चीज़ देखी है वर्क लाइफ बैलेंस में कि मैंने एनेस्थीसिया के जो सबसे ज़्यादा मेडिकोज में मैंने अल्कोहलिज्म और सब्सटेंस अब्यूज़ यदि देखा है या स्मोकिंग वगैरह देखी है तो वो किसी ब्रांच में तो एनेस्थीसिया में सबसे ज़्यादा। सेकंड नंबर पर मैंने ऑर्थोपेडिक्स में देखी है और लीस्ट मेरी ब्रांच में देखी है पीडियाट्रिक्स में। जहाँ पर थोड़ी गर्ल्स ज़्यादा होती है ना, जैसे पीडियाट्रिक्स में गर्ल्स आती हैं, वहाँ पर ये सब काम होता है। मैं गायनी को छोड़ रहा हूँ, गायनी पर मैं बाद में बात करूंगा, डिटेल वीडियो ज़रूर बनाऊंगा इस पर, ठीक है। तो वर्क लाइफ बैलेंस में आपको नाइट कॉल्स अवश्य होंगे, लेकिन यदि आप पेन मैनेजमेंट की फील्ड में ही एक्सक्लूसिवली करने लगते हैं तो फिर आप सिंपल ओपीडी करेंगे, कोई इमरजेंसीज नहीं होगी। यदि आप इमरजेंसी मेडिसिन में जाते हैं और सीनियर पोजीशन पर पहुंच जाते हैं तब भी आपको बहुत नाइट कॉल्स की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि जूनियर्स आपका संभाल रहे होंगे। बट यस, आपको अलर्ट तो तब भी रहना होगा नाइट में, अपना ऐसा नहीं कर सकेंगे आपकी फोन ऑफ करके सो जाएं। Fifth, reality about corporate hospitals में काम करना और फ्रीलांसिंग। कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स में एनेस्थेटिस्ट को काम करना काफ़ी कंफर्टेबल है, क्योंकि वहाँ उसको कोई सर्जन से टाई अप करने की, किसी के लल्लो चप्पो करने की ज़रूरत नहीं है। अपना एक जो भी जॉब होगा, जो भी सर्जरी वहाँ करने आएगा उसको अपनी सर्जन एनेस्थेटिस्ट को ड्यूटी करनी होगी। 2, 3, 4 जो भी एनेस्थेटिस्ट हैं कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स में उनकी ऑन कॉल ड्यूटीज़ रहेंगी नाइट में, और आपके अंडर में कुछ जूनियर्स भी होंगे तो वो भी कुछ संभाल रहे होंगे। तो इस तरह से रहेगा कॉर्पोरेट में। लेकिन और कॉर्पोरेट में जो पेशेंट को मतलब फीडर होते हैं, जो हॉस्पिटल्स में जिनके नाम से पेशेंट आते हैं, वो होते हैं मेडिसिन विशेषज्ञ, विभिन्न तरह के सुपर स्पेशलिस्ट और विभिन्न तरह के सर्जन्स, जैसे न्यूरोलॉजिस्ट, कार्डियोलॉजिस्ट, कार्डियोथोरेसिक सर्जन, इस तरह के लोग। तो आप पर कोई कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स प्रेशर नहीं डाल सकता ज़्यादा पेशेंट लाने का, एनेस्थेटिस्ट को, क्योंकि इससे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। आप यदि इमरजेंसी मेडिसिन का इंचार्ज हैं किसी कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में तो आपको एक फिक्स salary मिल रही होगी जो कि काफ़ी डिसेंट होगी। Salary could be like 5 to 10 lakhs per month around, और इस तरह की कुछ salary होगी आपकी depending upon your skill and seniority. तो इस तरह की salary आप, बट मोस्ट कॉमनली जो इनिशियल salary होगी वो 2 to 3 lakhs आप एक्सपेक्ट कीजिए, ठीक है। Then sixth है income wise how is the branch of freelancing पर भी मैं, अब मैं इनकम को जब ले रहा हूँ तो फ्रीलांसिंग पे, फ्रीलांसिंग में आप ज़्यादा कमाएंगे किसी भी सैलरीड जॉब से। आपको पर सर्जरी में ड्यूरेशन वाइज और डिफरेंट स्पेशलिटी वाइज अलग अलग पर सर्जरी सर्जन जो होगा वो पे करेगा आपको, या हॉस्पिटल आपको पे करेगा, जो कि आपकी सीनियरिटी वाइज 2000 से लेकर 10,000 तक रुपए आप पर सर्जरी डिमांड करेंगे और आपको दिया जाएगा, डिपेंडिंग अपॉन कितना टाइम लगता है उस सर्जरी में और कितनी कॉम्प्लिकेटेड सर्जरी। मैंने एक और ब्रांच आउट में जो आप सुपर स्पेशलिटी कर सकते हैं आजकल, वो हो गया neuro anaesthesia and cardio anaesthesia. मतलब कि जो आप वो सुनते हैं ना बाईपास सर्जरी, जैसे किसी बाईपास सर्जरी में कार्डियोथोरेसिक सर्जन कर रहा है तो उसमें ज़्यादा डिफरेंट स्किल चाहिए एनेस्थेटिस्ट को, तो वो कार्डियक एनेस्थेटिस्ट एक अलग ही एनेस्थेटिस्ट होगा जो कि एनेस्थीसिया करने के बाद अलग से ट्रेनिंग लेकर कार्डियक एनेस्थेटिस्ट कहलाएगा। और वो फेलोशिप्स हो सकती हैं, डीएम भी हो सकते हैं। तो कार्डियो तो इनको पर सर्जरी ज़्यादा पैसा मिल रहा होगा क्योंकि ये स्पेसिफिक काम कर रहे हैं, सुपर स्पेशलिटी काम कर रहे हैं। कोई न्यूरो सर्जन यदि किसी ब्रेन ट्यूमर को ऑपरेट कर रहा है तो वहां पर न्यूरो एनेस्थेटिस्ट का रोल होगा। अभी फिलहाल ये वाली जो फील्ड है ये कॉर्पोरेट मेट्रो सिटीज में, दिल्ली मुंबई वगैरह में ज़्यादा कारगर है neuro anaesthesia, cardio anaesthesia. But yes, middle cities like Indore, Bhopal वगैरह में भी एक एक दो दो लोग ऐसे आने लगे हैं। यदि एक एक दो दो लोग ये करके आते हैं तो उनको, क्योंकि saturation भी नहीं होता है तो काम ज़्यादा मिल रहा होता है। तो ऐसे में एनेस्थेटिस्ट आराम से 5 से 15 लाख रुपए महीना कमा सकता है। मयंक ने बताया मुझे ज़्यादातर एनेस्थेटिस्ट एक एवरेज सर्जन से अधिक कमा रहे होते हैं, क्योंकि सर्जन को हमेशा केस लाने की जिम्मेदारी सर्जन पर होती है, जबकि एनेस्थेटिस्ट को खुद केस नहीं लाना है, खुद पेशेंट क्रिएट नहीं करना है अपने लिए, वो दूसरा कोई क्रिएट कर रहा है, उसको बस जाके अपनी प्रोसीजर करनी है। तो ये एक एडवांटेज भी है, और disadvantage के रूप में जो लोग देखना चाहें वो ये देख सकते हैं कि नाम नहीं हो पाता, एनेस्थेटिस्ट को कोई नहीं जानता, जबकि उसका इक्वली रोल है सर्जरी में, उतना ही इंपॉर्टेंट रोल है जितना सर्जन का, लेकिन वो फेस है सर्जन सामने, लाइक कि फॉर एग्जांपल 3 इडियट्स बनी तो आमिर खान का नाम होगा, पीछे हो सकता है राजकुमार हिरानी का थोड़ा हो, लेकिन एक जो अच्छा कैमरामैन होगा और जो एडिटर होगा उसका नाम नहीं होगा, भले उनका रोल भी उतना ही इम्पोर्टेंट क्यों ना हो। तो एनेस्थेटिस्ट को ये चीज़ थोड़ी साल सकती है कि उसको कोई नहीं जानता, कोई नाम नहीं होता, लेकिन यदि वो पेन, यदि जिसको सालती है चीज़, जिसको पिंच करती है चीज़, वो अपना पेन क्लिनिक वगैरह की फील्ड में वो जा सकते हैं, ठीक है। और विभिन्न तरह के पेन में बहुत ज़्यादा परिवर्तन ला सकते हैं पेशेंट की ज़िंदगी में, जिससे वो ज़िंदगी भर के लिए वो पेशेंट आपको पहचानेगा और thanks बोलेगा। सेवेंथ, हिंसबर्ग का सेवेंथ क्वेश्चन है job market demand and any saturation in the field. मैं यदि ये अतिशयोक्ति नहीं होगी यदि मैं कहूँ हिंसबर्ग एंड स्टूडेंट्स की ये क्लिनिकल ब्रांचेस में शायद अकेली ब्रांच है जिस पर saturation का कोई इम्पैक्ट नहीं होना है। सबसे ज़्यादा सेफ ब्रांच है saturation वाइज, इस वजह से ये बहुत अंडररेटेड ब्रांच है। यदि हम जॉब को या एक डिसेंट अर्निंग को लेकर चलें, मतलब एक जॉब सिक्योरिटी के लिए की बात करें, तो इससे ज़्यादा जॉब सिक्योर वाली ब्रांच नहीं है, ना ही इस पर कोई एआई का इम्पैक्ट होना है आगे चलकर। ये बहुत ही ज़्यादा सिक्योर ब्रांच है, saturation का इस पर दूर दूर तक कोई इम्पैक्ट नहीं होना है। लेकिन आपकी जो इनकम ग्रोथ यदि आपको बढ़ानी होगी तो आपको अपना हॉस्पिटल खोलने का सोचना होगा, या फिर कोई पेन क्लिनिक, पेन ब्रांच में अपने आप को ब्रांच आउट करना होगा, या फिर आपको एक ऐसे फिक्स salary जॉब पर जिसमें जहाँ पर आप एक लैडर होता है, वही मैंने बताया असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर वाला, उस तरह में रहना पड़ेगा, जिससे ये बात आपको पिंच ना करे कि मेरा करियर स्टैग्नेंट हो गया और मेरे बैचमेट साथी लोग अभी भी ग्रो कर रहे हैं। एट्थ है, persons with anxious personality और short temper should take it और नॉट, और जिसको अस्थमा की वजह से ट्रेमर होता है। हिंसबर्ग सबसे पहले तो अस्थमा की वजह से, अस्थमा मेडिकेशन की वजह से किसी को भी ट्रेमर्स नहीं होना चाहिए, क्योंकि मैं खुद एक अस्थमा में बहुत अच्छा काम करता हूँ। मेरा जो मुख्य नाम है वो एलर्जी और अस्थमा की फील्ड में ही है, पीडियाट्रिक्स के अतिरिक्त। तो किसी भी अस्थमेटिक को ट्रेमर्स किसी मेडिकेशन की वजह से नहीं होना चाहिए, तो अपना या तो डॉक्टर बदलो या उस पर कुछ करो, ट्रेमर्स इस वजह से नहीं होंगे, ठीक है। दूसरी बात, एंक्शियस पर्सनैलिटी है तो डेफिनेटली ऐसे किसी भी को भी यदि एंग्जाइटी, डिप्रेशन या किसी भी साइकेट्री या साइकोलॉजिकल इलनेस की पॉसिबिलिटी हो, इंसोम्निया को, तो उसको ऐसी ब्रांचेस लेने में अवॉइड करना चाहिए जो कि जिनमें नाइट अवेकनिंग हो, क्योंकि एंग्जाइटी का या जनरलाइज एंग्जाइटी डिसऑर्डर या पैनिक डिसऑर्डर्स का मुख्य ट्रीटमेंट का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है प्रॉपर स्लीप एंड रेस्ट, तो वो नहीं मिलेगा। दूसरा, एनेस्थेटिस्ट को जब रेजिडेंसी कर रहे होते हैं खूब लड़ाइयाँ वड़ाइयाँ भी होती हैं, सर्जन के साथ बहसबाजी हो जाती है, तो थोड़ा सा शॉर्ट टेम्पर यदि है तो आप <coughs> अपने साथियों से को हर्ट कर सकते हैं या आपकी इमेज उसमें डिस्ट्रॉय हो सकती है यदि आप बहुत जल्दी एंग्री हो जाते हो तो। और क्योंकि मैंने जैसे बताया एनेस्थेटिस्ट में मैंने देखा है कि सब्सटेंस अब्यूज़ की भी टेंडेंसीज देखी हैं, और इनफैक्ट मैंने 2 सुसाइड देखे हैं अपने जीवन काल में, और उनमें से 2 मतलब और भी सुसाइड देखे हैं मेडिकोस के, लेकिन अपने इर्द गिर्द या स्टूडेंट्स में, लेकिन वो 2 एनेस्थेटिस्ट थे। एनेस्थेटिस्ट में को क्या होता है कि ईजी एक्सेस होता है पेनलेस डेथ का, तो यदि वो किसी वजह से कोप अप नहीं कर पाए स्ट्रेस को, कोई ज़िंदगी में अचानक डिस्ट्रेस आए, स्ट्रेस आए, तो वो एक ये ऑप्शन इजीली, it's like कि पुलिस में आपने सुना होगा कि आईपीएस सावंत थे, बहुत ही फेमस आईपीएस ऑफिसर थे इंडिया के, उन्होंने खुद को गोली मार ली थी। तो यदि कोई बोले कि गन शॉट वुंड के सबसे ज़्यादा केसेस किस में होते हैं, तो वो सुसाइड के, तो वो पुलिस और आर्मी के या फौजी या बीएसएफ के लोगों में होंगे, क्योंकि उनको एक्सेस होता है इसका। तो ये एक्सेस होता है यहाँ पर पॉइजन्स का आपको, जहाँ पर आप कोई पेनलेस डेथ चूज कर सकता है। तो मैं किसी को भी यदि कोई साइकोलॉजिकल इशू होता है तो और वो उसको अवॉइड करना चाहिए। सबसे अच्छी बात हिंसबर्ग आप में ये है कि आप में बहुत अच्छी सेल्फ अवेयरनेस है, और सेल्फ आपको पता है ज़िंदगी में सक्सेस जिसको मैं होलसम सक्सेस बोलता हूँ, जो करियर, फैमिली, फ्रेंड्स, हेल्थ, इनसे मिलकर बनती है। तो होलसम सक्सेस के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है किसी पर्सनैलिटी में, तो वो क्या है पता है आपको? वो है सेल्फ अवेयरनेस। सेल्फ अवेयरनेस और आउटर वर्ल्ड अवेयरनेस, ये दोनों के मिक्सचर से हम एक बेहतरीन इंसान और सक्सेसफुल इंसान बनते हैं। पीक प्रोफेशनल सक्सेस एक अलग बात होती है, बहुत सेलिब्रिटी उसमें लक वक का भी हाथ होता है, लेकिन एक डिसेंट लाइफ के लिए सेल्फ अवेयरनेस और आउटर वर्ल्ड अवेयरनेस होनी चाहिए, जो कि आप में बहुत अच्छी है। और एंग्जाइटी का यदि कोई एंग्शियस पर्सनैलिटी है तो उसका ट्रीटमेंट है, सबसे अच्छा ट्रीटमेंट जिम है। जिम करना, मुक्के बरसा देना <laughs> किसी इंसान पर नहीं है <laughs> मतलब वो जो क्या बोलते हैं, जब एक बॉक्सिंग बैग जो होता है उस पर मुक्के बरसा लो आप, वो टांग लो अपने वहाँ पर, तो आपको जो एंडोर्फिन्स होंगे सीक्रेट, वो आपके ब्रेन को काफ़ी हेल्दी रखेंगे। नाइन्थ, फर्स्ट जनरेशन डॉक्टर हूँ मैं और मिडिल क्लास फैमिली है, तो मेरे लिए डीएनबी मेडिसिन और ऑर्थोपेडिक्स दोनों मिल रही है मुझे, तो क्या मैं एनेस्थीसिया में मुझे जाना चाहिए? देखो, यदि कोई फर्स्ट जनरेशन डॉक्टर है, मिडिल क्लास फैमिली से है, तो पहले तो अपना इंटरेस्ट और चॉइस को हमेशा एक अहमियत दीजिए अपनी पर्सनैलिटी के अनुरूप, क्योंकि हर ब्रांच में बहुत सारी अच्छाई हैं और कुछ कुछ छोटे बहुत लिमिटेशंस भी हैं। तो जहाँ तक डीएनबी की बात है, तो डीएनबी में और एमडी में कोई खास कुछ भी फर्क नहीं है। ओनली टीचिंग जॉब में कम प्रेफरेंस होते हैं इंटरव्यूज वगैरह में डीएनबी कैंडिडेट्स को, लेकिन इवन that doesn't matter. और कुछ जगह पर सर्जिकल ब्रांच में यदि आप किसी प्राइवेट हॉस्पिटल से डीएनबी कर रहे हैं तो हो सकता है कि आपको उतना स्कैल्पल या जैसे नाइफ यूज करने का मौका कम मिले in comparison to busy government hospital. उसकी भरपाई आप बाद में एसआरशिप किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में करके कर सकते हैं। तो डीएनबी यदि आपकी चॉइस है, यदि ऑर्थो या मेडिसिन, तो definitely you can go ahead. Medicine को मैं नंबर 1 ब्रांच पर इसलिए रखता हूँ क्योंकि वो गेटवे ओपन करती है। सपोज आप मेडिसिन करके आप उतना सेटिस्फाइड नहीं है या आप अपनी जगह बदलना चाहते हैं, मतलब बहुत, एक तो मेडिसिन बहुत छोटी जगह से लेकर मतलब मैं ऐसा बोलता हूँ, हमारे यहाँ पर एक छोटी सी जगह है शोभापुर या सुहागपुर, सुहागपुर से लेकर सिंगापुर तक आप कहीं भी बस सकते हैं। तो ये मेडिसिन का एडवांटेज है और साथ में ये गेटवे ओपन अप करती है डिफरेंट तरह के डीएम करने का। तो डीएम का स्कोप क्योंकि ओपन अप करती है, हालांकि एनेस्थीसिया में भी डीएम है बट वो लिमिटेड डीएम है, और जबकि मेडिसिन में बहुत सारे डीएम आप कर सकते हैं। इस वजह से मैं मेडिसिन को ज़्यादा प्रेफर करता हूँ। तो आप बोलेंगे आप तो डीएनबी मेडिसिन मेडिसिन की बात करें तो डीएनबी सुपर स्पेशलिटी भी होता है, तो don't worry. Then हम आते हैं इस क्वेश्चन पर कि can anaesthetist open his clinic और जनरल प्रैक्टिस कर सकता है। मेरा एक जूनियर है, वो यही करता है एनेस्थेटिस्ट। उसने डिप्लोमा एनेस्थीसिया किया था, जो कि अब नहीं होता है गवर्नमेंट सेटअप्स में, एनएमसी ने उसको अबॉलिश कर दिया। तो डिप्लोमा एनेस्थीसिया किया था, बहुत कॉन्फिडेंट नहीं था एनेस्थीसिया करने में, तो वो जीपी करता है वो। तो जनरल प्रैक्टिस तो हम कोई भी कर सकता है, एमबीबीएस ये आप सब हैं, आप जितने लोग भी वॉच करें अपने इंटर्नशिप के बाद आप स्ट्रेट अवे जनरल प्रैक्टिस आरंभ कर सकते हैं। लेकिन जनरल प्रैक्टिस में क्योंकि बहुत saturation होता है और टाइम लगता है, क्योंकि मैंने आपको एक वीडियो में कहा था कि एक्सक्लूसिव बनना सक्सेस का गेटवे है मेडिकल फील्ड में और किसी भी लाइफ की किसी भी पार्ट में। तो जनरल प्रैक्टिशनर क्योंकि एक्सक्लूसिव नहीं होते हैं तो उनको कॉम्पिटिशन बहुत सारा फेस करना पड़ता है। तो बहुत छोटी जगह है, गाँव या उससे थोड़ा बड़ा एरिया है, तो आप जल्दी आपको रिकग्निशन और पेशेंट आने लगेंगे। लेकिन थोड़ा बड़े जगह है तो वहाँ पर नहीं आएंगे। जहाँ मैं बैठा हूँ वहाँ पर कोई जनरल प्रैक्टिस करेगा मुश्किल है उसके पास पेशेंट आने लगे। मैं अपने बात कर रहा हूँ, मैं और मेरे जैसे दूसरे डॉक्टर्स बैठे हैं। जहाँ पर शार्क्स होती हैं वहाँ छोटी मछलियाँ जो है वो उनको सर्वाइव करना मुश्किल होता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। हालांकि लीगली कोई प्रॉब्लम नहीं है और यदि बिल्कुल आप कर सकते हैं प्रैक्टिस और जमा भी सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, प्रैक्टिस जमा भी सकते हैं, बट यस आपको हाथ पैर मारने पड़ेंगे। मिस्टेक जो मैं अपने जीवन में समझता हूँ, देखो मेरे जीवन में मेरा लाइफ जो है, तुम लोगों को मेरी लाइफ स्टोरी नहीं पता है। लाइफ मेरी मेरा बचपन बहुत सारी डेफिशिएंसी से गुजरा। मेरे पापा ने संन्यास ले लिया था और मैं एक गाइड हुआ करता था पचमढ़ी में, 50 रुपीज़ रोज मुझे मिला करते थे। तो मैंने अपनी लाइफ के बहुत सारे डिसीजंस अपनी फैमिली सर्कमस्टेंसेस को देखते हुए लिए हैं। तो उसमें बहुत सारे जगह पर मैंने आपको खुद को लिमिट किया। सेक्रीफाइस वर्ड मुझे ठीक नहीं लगेगा तो लिमिट किया जहाँ पर मुझे लगा कि अब रुक जाना चाहिए। फिर भी यदि इसको मैं मिस्टेक की तरह लूँ तो मैंने रूमेटोलॉजी में मुझे फेलोशिप में कर रहा था Hyderabad Nizam Institute of Medical Sciences में, जो कि एक बहुत ही प्रेस्टिजियस फेलोशिप है, और मैं एम्स में SR भी था। दोनों जगह मुझे DM करने के मौके थे, मेरे HODs मुझे बहुत प्यार करते थे, और तो मैंने वो नहीं किया। यही बोल सकते हैं कि मैंने DM नहीं किया इन फील्ड्स में, जबकि मैं ऑलरेडी वहाँ पर अंदर तक पहुँच गया था। लेकिन क्योंकि मुझे लौटना था जब जबलपुर मेरी सिटी में मेरे फैमिली सर्कमस्टेंसेस की वजह से, so I took up assistant professor job जैसे ही मुझे मिला। तो लेकिन इसको मिस्टेक की तरह लेना चाहें यदि आप तो ले सकते हैं। मैं ये बोलूँगा एक्सक्लूसिव। तो मुझे क्या हुआ, मैंने जनरल पीडियाट्रिक्स में मैंने अपनी प्रैक्टिस जमानी शुरू की, जो कि थोड़ा टाइम लगा लोगों ने मुझे पहचानने में, जबलपुर के लोगों ने कुछ वर्ष लिए कि कोई अच्छा डॉक्टर है। बाद में मैंने एलर्जी की फील्ड में भी काम करना शुरू किया। तो मिस्टेक को यदि मैं आप लोगों को कोई लेसन देना चाहूँ तो मैं बोलूँगा कि स्ट्रेट अवे बाद में पढ़ने की जगह आप एक लाइन से पढ़ के आए, मतलब DM MCH जो भी करना है आपको, एक्सक्लूसिव बनना है, वो सब एक बार में करके आए। दूसरा देखो क्या होता है कि ये प्रोफेशन में भले आप DM एक लगता है कि पढ़ाई तो कर रहे हैं अभी भी, बट उसमें salary मिल रही होती है ना, कि ये salary कई इंजीनियर से ज़्यादा, इंजीनियर्स के जॉब से ज़्यादा होती है। 1 लाख 1.25 लाख तक salary मिल रही होती है आपको। साथ में आपको, आप बीमार होते हो तो VIP treatment मिलता है। मैं एक बार एम्स न्यू दिल्ली में SR था जब, तो मैं एक बीमार हो गया था, मुझे रीनल कोलिक, रीनल स्टोन्स होते, तो मुझे वो कमरे मिले थे जहां पर डॉक्टर मनमोहन सिंह उस समय प्रधानमंत्री थे, वो भी बीमार होकर आए थे, MI था, मैं थोड़े आजू बाजू के रूम में था उनके साथ, मतलब उनके आसपास कोई कॉरिडोर में। तो इतना VIP treatment आपको मिलता है, तो खर्चा कोई हेल्थ का होता नहीं है आपका, कैंटीन वैंटीन सब सब्सिडाइज मिल जाती है, हॉस्टल, तो उसमें 1-1.25 लाख रुपए आपको बहुत होता है। और आपने यदि कोई आपकी गर्लफ्रेंड है या वाइफ जो कि बनने वाली है, बन गई है, तो उसकी भी salary आप एडअप कर लीजिए। तो उसको इस तरह से मत लीजिए कि हम पढ़ना पड़ रहा है इतना लंबा, वो एक तरह का जॉब भी कई इंजीनियर्स इतने इसके लिए तरसेंगे इन फैसिलिटीज़ के लिए। अब बात आती है, आपने जो 12वां क्वेश्चन पूछा है, पेपर पब्लिकेशंस का इंपॉर्टेंस। 29 मिनट का हो गया वीडियो, पता नहीं आप लोग देखोगे कि नहीं, बट मुझे तो लग रहा है जैसे मैं बोल रहा हूं कि आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल इंफॉर्मेशन है। Thanks to Hinsberg जो इतने अच्छे क्वेश्चन पूछे। पेपर पब्लिकेशन की इंपॉर्टेंस, पेपर पब्लिकेशन की इंपॉर्टेंस मेनली टीचिंग जॉब में और रिसर्च जॉब में होती है। लाइक यदि आप किसी भी मेडिकल गवर्नमेंट हॉस्पिटल या प्राइवेट हॉस्पिटल में हो तो उसमें मिनिमम नंबर ऑफ पब्लिकेशंस होने चाहिए। कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स में डायरेक्ट लिंक पेपर पब्लिकेशन से नहीं है। कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स में आपकी स्किल्स ज़्यादा देखी जाएंगी रेदर देन पब्लिकेशंस, और फ्रीलांसिंग में भी पब्लिकेशंस का कोई खास महत्व नहीं है। मेरे पब्लिकेशन देखने हो तो गूगल पर मेरा नाम टाइप करेंगे तो मुझे मेरे कुछ कुछ पब्लिकेशंस आपको दिखेंगे। One of the very prestigious publication जो कि BMJ journal होता है, उसमें भी मेरा एक पब्लिकेशन है। तो पब्लिकेशन से लेकिन मेरी अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस पर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता। जॉब पर थोड़ा बहुत पड़ सकता है, स्टेट गवर्नमेंट में वो भी नहीं पड़ता क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट में CV से ज़्यादा सीनियरिटी पर आपको पोस्ट मिलती है। लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट jobs जो हैं एम्स वगैरह में, वहाँ पर पब्लिकेशंस वगैरह का इंपॉर्टेंस होता है आप career growth में आगे बढ़ने के लिए। तो ये थी जानकारी अंडररेटेड ब्रांच एनेस्थीसिया पर। मेरे ख्याल से मैंने सब कुछ कवर किया है। लड़कियों के लिए अलग से, गर्ल्स के लिए ये ब्रांच में एज सच कोई इशू नहीं है, लेकिन वही है कि नाइट कॉल्स वगैरह आपको होंगे तो वो एक कंसर्न हो सकता है आपके लिए। रेजिडेंसी में भी काफ़ी नाइट ड्यूटीज़ करनी होंगी, तो जब फैमिलीज हो जाती हैं लड़कियों की, बच्चे हो जाते हैं, तो उनको थोड़ा सा चैलेंजिंग लग सकता है।
anesthesia. बाद में शादियां हो जाती हैं लड़कियों की, जो यूजली किसी डॉक्टर से होती है, तो यदि सर्जन से है तो एक अच्छा कॉम्बिनेशन बन जाता है, वो किसी भी यदि सर्जिकल फील्ड में है तो। Thank you very much. बताना फीडबैक। आप लोग ना तो लाइक करते हो ना कमेंट करते हो। मुझे लाइक कमेंट का बस इसलिए कि फीडबैक मुझे मिल सके कि आपको कुछ कमी लग रही है वीडियो में तो मैं ठीक करूंगा, और ठीक लग रहा है तो मुझे एनकरेजमेंट मिलेगा, तो कर दिया करो इतना। मैं लाइक कमेंट के लिए कभी या शेयर के लिए भी नहीं बोलता हूँ, ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अपने स्टूडेंट से कुछ भी नहीं मांगना चाहिए, ये मेरा प्रिंसिपल है। लेकिन फिर भी ये इसलिए कि मुझे अपने कंटेंट को आपके अनुरूप बनाने के लिए थोड़ा फीडबैक मिले, इस वजह से मैंने कहा। Thank you. और जैसे हिंसबर्ग ने क्वेश्चन पूछे, मैं एनकरेज करूंगा बाकी लोगों को कि जो ब्रांच अपनी जानना चाहते हैं ना, वो ऐसे करके एक पॉइंट वाइज बना दें कि क्या क्या जानना चाहते हैं उस ब्रांच के विषय में, मैं बना दूंगा। बहुत सारी डिमांड न्यूक्लियर मेडिसिन के लिए आ रही है, मेडिसिन वर्सेस रेडियो के लिए आ रही है, टूरिस्ट की ब्रांच का वीडियो शायद कल मैं शूट करूं, और पैथोलॉजी के लिए आ रही है, PSM के लिए आ रही है, मैं सब पर बनाऊंगा। और बाद में गैस्ट्रोएंटरोलॉजी और न्यूरोसर्जरी का मेरा वीडियो पड़ा हुआ है, वैसे आप देख लेना। और जनरल सर्जरी पर भी मेरा वीडियो, ओल्ड वीडियो पड़ा है, जब तक नया वीडियो नहीं आ जाता आप उसको ज़रूर देख लीजिए। और ये इन ब्रांचेस पर जो सुपर स्पेशलिटी ब्रांचेस हैं, मैं उन पर भी सब पर डिटेल वीडियो बनाऊंगा। और इसके बाद का साइकिल, आपकी काउंसलिंग वाउंसलिंग हो जाती है, इसके बाद का साइकिल मैं अपने दोस्तों के साथ डेफिनेटली इंटरव्यूज रिकॉर्ड करना शुरू करूंगा। अभी क्योंकि जल्दी मैं बना रहा हूँ तो क्योंकि सब बड़े बड़े डॉक्टर्स हैं, उनका टाइम मेरे टाइम के साथ मैच करते हुए करने के लिए इंटरव्यूज, और सब लोग कैमरा फ्रेंडली भी नहीं होते और माइक वाइक का भी नहीं पता होता, और उनको यदि स्ट्रीम आर्ट पर लूँ तो आवाज़ आवाज़ के इश्यूज होते हैं, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि अपने साथ बिठा कर ही लूँगा, तो इसलिए थोड़ा टाइम लगेगा। उसके लिए मैं आप लोगों से माफ़ी, अपॉलोजी यदि मैं कोई इंटरव्यू जल्दी नहीं दे पाया। और मैंने अभी तक सोशल मीडिया पर कभी भी एक भी झूठ नहीं बोला है, मैं कॉन्शियस से बोल रहा हूँ, ठीक है। तो एनेस्थीसिया पर मैंने लिखा था कि डॉक्टर मयंक चंसोरिया का इंटरव्यू लूंगा, उनसे मैंने बात कर ली, he is agreed, but time मेरा अपना टाइम मैच नहीं कर पाया, उस वजह से नहीं हुआ। I will definitely record it later on. Thank you.